Network और Sim Card Error. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको भी अपने फ़ोन में इस तरह की प्रॉब्लम आती है, यहाँ पर शो होता है Network Or Sim Card Error, तो आप अपनी ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ओके पर टच कर दीजिए। उसके बाद अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करने के बाद दूसरे या तीसरे नंबर पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा dual SIM and mobile network. आपको इस ऑप्शन पर टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपको जिस भी सिम से ये प्रॉब्लम आती है उस सिम को एक बार डिसेबल कर दीजिए, यानी कि यहाँ पर एक ऑप्शन है इनेबल का, आपको इसे बंद कर देना है। बंद करने के बाद यहाँ पर दोबारा से चालू कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क मोड का या फिर नेटवर्क टाइप, इस ऑप्शन पर आपको टच कर देना है। यहाँ पर एक ऑप्शन है फोर जी का, तो आपको जो फर्स्ट ऑप्शन है उस ऑप्शन पर टच कर देना है। और उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको डेटा रोमिंग का, ये ऑप्शन आपको चालू कर देना है। यहाँ पर नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा कैरियर का, इस ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको मिलेगा ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन, तो आपको इसे भी चालू कर देना है। ये करने के बाद बैक आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन है एक्सेस पॉइंट नेम यानी कि एपीएन सेटिंग्स, इस पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का, इस पर आपको टच कर देना है। यहाँ पर ये दो तीन सेकंड्स लेगा तो वेट कर लीजिए। उसके बाद बैक आइए, यहाँ पर आपको फिर से बैक आना है और जाना है अपने मोबाइल की मोर सेटिंग्स में। मोर सेटिंग्स में आपको एक बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन ढूंढना है इस तरह से। तो बैकअप एंड रीसेट पर टच करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट का, आपको इस ऑप्शन पर टच कर देना है। यहाँ पर जिस भी सिम से आपको ये प्रॉब्लम होती है उस सिम को सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर एक ऑप्शन है रीसेट सेटिंग्स का, इस पर आपको टच कर देना है। ये करने के बाद आपको अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करना है और यहाँ पर ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।